श्री ईश्वर गीता पंचम अध्याय। श्री व्यास उवाच। इतना उपदेश ऋषियों को सुनाकर योगियों के परमेश्वर श्री भगवान परम ऐश्वर्य भाव को प्रदर्शित करते हुए नृत्य करने लगे। तेज के पुंज विष्णु के साथ निर्मल गगन में नृत्य करते हुए महादेव को उन ऋषियों ने देखा। संयत मन वाले योग तत्व के ज्ञाता योगी लोग जिस परम तत्व को सम्यक प्रकार से जानते हैं, उन्हीं समस्त भूतों के स्वामी को आकाश में सब ऋषियों ने देखा। जिस ईश्वर की माया का विलास यह समस्त जगत है, जो सबके अंत भाग में स्थित होकर प्रेरणा करता रहता है, उसी विश्व के स्वामी को सब ब्राह्मणों ने नृत्य करते हुए देखा। जिस परमात्मा के चरण कमल का स्मरण करके पुरुष अज्ञान से उत्पन्न होने वाले समस्त भयों से रहित हो जाता है, उसी भूतेश जगदीश्वर को नृत्य करते हुए सबने देखा। कोई कोई संयमी पुरुष निद्रा श्वास को जीतकर शांत भक्ति से समचित्त होते हुए स्वयं ज्योतिर्मय जिस परमात्मा को देखते हैं, वही योगी स्वरूप वाला तत्व आकाश में प्रदर्शित हुआ, जो शीघ्र ही अज्ञान से होने वाले समस्त भयों को निवृत्त कर देते हैं। उन्हीं प्रसन्न भक्त वत्सल तथा समस्त बंधनों से छुड़ाने वाले देव को आकाश में देखा। उनका स्वरूप सहस्त्रों शिर वाला, हजारों चरण की आकृतियों से युक्त तथा हजारों बाहुओं से सुशोभित जटायुक्त था और उनके मस्तक में द्वितीया का चंद्रमा सुशोभित हो रहा था। व्याघ्र का चर्म धारण किए हुए, एक हाथ में बड़ा त्रिशूल, दूसरे में दंड लिए हुए, सूर्य, चंद्र, अग्नि, स्थानीय नेत्र वाले अपने तेज से समस्त ब्रह्मांड को आवृत करके अधिष्ठित, कराल दृष्टा वाले, दुर्धर्ष करोड़ों सूर्य के समान प्रभाव वाले, मुख से अग्नि की ज्वाला निकलते हुए तथा समस्त विश्व को भस्म करते हुए विश्व को रचने वाले जगदीश्वर को नृत्य करते हुए ऋषियों ने देखा। सब देवों में श्रेष्ठ महायोगी, देवताओं के भी देवता, जीवों के स्वामी, आनंद स्वरूप, निर्विकार, ज्योति स्वरूप, धनुष को धारण किए हुए, विशाल नेत्र वाले, जन्म मरण वाले रोगियों के भेषज स्वरूप, कालात्मक तथा काल के भी काल देवदेव महेश्वर, ईशान, उमापति, विशाल ऐश्वर्य वाले, योगानंदमयी ज्ञान के आधार, ज्ञान योग से वेद्य सनातन, नित्य ऐश्वर्य वाले विभु, समस्त धर्मों के आधार तथा दुख से जानने के योग्य, इंद्र, विष्णु आदि से नमस्कृत, महर्षियों से वंदनीय, योग माया से युक्त एवं योगियों के हृदय में सर्वदा ज्योति स्वरूप से विराजमान तथा जगत के कारण भगवान श्री शंकर को और अनामय अर्थात व्याधि रहित क्षण मात्र में ही ईश्वर के साथ ऐक्य भाव को नारायण के स्वरूप को स्वयं ब्रह्मवादियों ने देखा। इस प्रकार नारायण आत्मक ईश्वरीय रूप वाले श्री रुद्रदेव को देखकर ब्रह्मवादी मुनियों ने अपने को कृतार्थ माना। सनत कुमार, सनक, भृगु, सनातन, सनंदन, रेभ्य, अंगीरा, वामदेव, शुक्र, महर्षि अत्रि, कपिल, मरीच आदि ऋषियों ने जगत के स्वामी श्री शंकर जी को एवं उनके वाम भाग में विराजित नारायण को देखकर तथा हृदय में ध्यान करके दोनों हाथों को जोड़कर शिर प्रणीति पूर्वक नमस्कार किया। ओमकार को उच्चारण करते हुए अंतः शरीर में बुद्धि रूपी गुहा में छिपे हुए तत्व रूप परमात्मा को साक्षात करके आनंदपूर्ण मन वाले उन सब ऋषियों ने वेदमय वचनों से स्तुति करना प्रारंभ किया। मुनियों ने श्री शंकर जी को संबोधित करके कहा, हे भगवान, आप एक ईश, पुराण, पुरुष, प्राणों के ईश्वर, रुद्र, अनंत योग आदि नामों से वेद शास्त्रों में विख्यात हैं तथा सबके हृदय में आप सन्निविष्ट एवं ब्रह्ममय पवित्र ज्ञान वाले हैं। आपको हम सब नमस्कार करते हैं। इंद्रियों को दमन करने वाले शांत मुनिगण आपके तप्त स्वर्ण के समान विमल स्वरूप तथा वेद के कारणात्मक रूप को देखते हैं। आप सब वस्तुओं में क्रिया प्रदान करने वाले हैं, कवि स्वरूप वाले हैं एवं ब्रह्मा, विष्णु आदि से भी परे स्वरूपात्मक रूप का अपने शरीर में ध्यान करने वाले हैं। आपसे ही जगत की उत्पत्ति होती है। आप ही समस्त वस्तुओं के अनुभावक तथा परमाणु स्वरूप वाले हैं। आप ही को संत लोग छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा मानते हैं एवं समस्त विश्व को आप ही का स्वरूप प्रतिपादित करते हैं। जगत के अंतरात्मा हिरण्यगर्भ, जिन्हें पुराण भी कहते हैं, आपसे ही उत्पन्न होते हैं तथा उत्पन्न होकर आपकी आज्ञा के अनुसार समस्त वस्तुओं की रचना में प्रवृत्त होते हैं।
आपसे ही समस्त वेद उत्पन्न होते हैं और प्रलय काल में आपके ही अंदर सन्निविष्ट हो जाते हैं। स्वयं हृदय स्थान में स्थित नृत्य करते हुए आपको हम सब जगत का कारण समझते हैं। यह प्रत्यक्षवर्ती ब्रह्मचक्र आपकी ही सत्ता से चल रहा है। आप ही इस मायाकारी जगत के स्वामी तथा माया के पति हैं। दिव्य नृत्य करने वाले योगात्मा आपको हम नमस्कार करते हैं एवं आपकी शरणागत हैं। हे भगवन, ब्रह्मानंद का अनुभव बार बार करके तथा अनेक रूप से सर्वत्र व्यापक परम आकाश में नृत्य करने वाले आपकी अपूर्व महिमा का स्मरण करते हुए हम सब आपके स्वरूप को देखते हैं। मुक्ति बीज ओमकार आपका वाचक है। तस्य वाचकः प्रणवः। आप अक्षर अर्थात अविनाशी हैं एवं प्रकृति के अंदर छिपे हुए हैं। संत लोग यह सत्य ही कहते हैं कि आपका प्रभाव स्वयं प्रभ है, अर्थात पूर्ण स्वतंत्र केवल आप ही हैं। समस्त वेद आपकी ही स्तुति करते हैं एवं क्षीण दोष वाले ऋषिगण भी शांत मन वाले होते हुए आपको ही नमस्कार करते हैं। ब्रह्मनिष्ठ यतिगण भी सत्य संघ सबसे श्रेष्ठ आपके स्वरूप में ही प्रवेश करते हैं। इस विषय में श्रुति प्रमाण भी है। परेण नाकम निहितम गुहायाम विभ्राजते यद यतयो विशंति। अंत समय भूमि आदि का नाश हो जाता है तथा यह समस्त विश्व ब्रह्मा, विष्णु, परमेष्ठी आदि देवतागण भी अंत समय में स्व आत्म आनंद का अनुभव करके अचल भाव को प्राप्त हो स्वयं ज्योति स्वरूप में लीन होकर नित्य हो जाते हैं। आप एक होते हुए भी इस विश्व को उत्पन्न करते हो तथा विश्व रूप से सबका पालन करते हो और अंत में आप में ही यह समस्त विश्व लय को भी प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार विद्वान लोग जानते हैं। ऐसे स्वरूप वाले हम लोग आपके शरण में प्राप्त हुए हैं। अनंत शाखा वाला वेद भी आपको एक रूप से बोधन करता है। जो ब्राह्मण गण वंदनीय आपकी शरण में आते हैं, वे इस संसार सागर के कारणभूत माया को तर जाते हैं। विद्वान लोग आपको एक कवि, रुद्र, ब्रह्मा, हरि, अग्नि, ईश, रुद्र, नित्य, अनित्य, चेकितान, धाता, आदित्य आदि नामों से अनेक रूप वाला बतलाते हैं।
अक्षर रूप से आप ही वेदितव्य कहे गए हैं। आप ही इस विश्व के परम निधान हैं। आप विकार शून्य हैं और सनातन धर्म के रक्षक हैं। आप स्वयं सनातन एवं पुरुषोत्तम भी हैं। हे भगवन, आप ही ब्रह्म, विष्णु और रुद्र रूप वाले हैं। आप विश्व के स्वामी हो तथा सबके मूल कारण सर्वेश्वर एवं परमेश्वर भी हो। आपको ही सारे वेद पुराण, पुरुष, आदित्य वर्ण वाला तथा तम से परे चिन्मात्र, अव्यक्त अनंत रूप वाला खम ब्रह्म, प्रकृति और निर्गुण स्वरूप वाला कहते हैं। हे महेश, जिसके मध्य में यह नाम रूपात्मक जगत प्रकाशित हो रहा है, जो निर्विकार, निर्मल, एक रूप वाला आपका कोई अचिंत स्वरूप है, उसमें ही समस्त तत्वों की स्थिति है। हे समस्त भूतों के स्वामी, हे योगियों के ईश्वर, कल्याण गुण विशिष्ट, अनंत शक्ति वाले, परम उत्कृष्ट स्थान वाले, वृहत काय वाले तथा सबसे पुरातन स्वरूप वाले, आपको हम सब शरणार्थी नमस्कार करते हैं। अब हम सब पर प्रसन्न हो गए। मन को नियमन कर तथा शरीर के पृष्ठ भाग को समरूप में करके आपके चरण कमल के स्मरण से समस्त संसार के अनर्थ रूपात्मक बीज नाश भाव को प्राप्त हो जाते हैं। हे स्वामिन, हम सब आपको प्रसन्न करते हैं। हे जगत के कारण स्वरूप वाले, विश्व के उत्पादक, कालरूप, सर्वहर, रुद्र, कपर्दी, अग्नि, शिव आदि नाम वाले, आपको हम सब बार बार नमस्कार करते हैं। इस प्रकार मुनियों की स्तुति से प्रसन्न हो भगवान शंकर अपने दिव्य रूप को छोड़कर प्रकृतिस्थ हुए। वे मुनि लोग भूत, भविष्य, वर्तमान तीनों कालों के स्वामी श्री शंकर जी को नारायण के सहित पूर्व स्थान पर पूर्ववत स्थित देखकर विस्मित वचन बोले, हे भगवान, आपके परम अद्भुत स्वरूप का दर्शन करके हम लोग परम सुख को प्राप्त हुए हैं। हे भूत भव्य के स्वामी तथा गौवृक्ष अंकित शासन एवं सनातन रूप वाले, आपके प्रसाद से आप निर्मल परम परमेश्वर के विषय में हम लोगों की नित्य भक्ति बनी रहे। अब हम लोग आपके महात्म्य के जो परम स्वरूप में स्थित तथा नित्य रूप में कहा गया है, सुनने की अभिलाषा करते हैं। कृपा कर उसे आप हम सबों को सुनाइए।
इस प्रकार मुनियों के वचनों को सुनकर योगियों को अनेक प्रकार की सिद्धि देने वाले श्री शंकर जी श्री माधव की ओर अवलोकन करते हुए गंभीर वाणी से बोले।